तो वहीं राजस्थान में रीट लेवल टू भर्ती परीक्षा रद्द करने के बाद भी विवाद जारी है। विपक्ष जहाँ सड़क से लेकर सदन तक सरकार को घेरने की तैयारी में जुटा है, तो वहीं सरकार नई भर्ती प्रक्रिया शुरू कर विवाद को कम करने की कोशिश में जुटी हुई है। इस पूरी प्रक्रिया की वजह से प्रदेश में लाखों अभ्यर्थी रीट को लेकर असमंजस की स्थिति में है। ऐसे में शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला ने कहा है कि प्रदेश में रीट लेवल वन का पेपर आउट नहीं हुआ है, इसीलिए लेवल वन का पेपर रद्द नहीं किया जाएगा। इसके साथ ही अब तक किसी भी अभ्यर्थी ने लेवल वन को लेकर कोई भी शिकायत दर्ज नहीं करवाई है। ऐसे में जिन भी अभ्यर्थियों ने लेवल वन का पेपर दिया है और वो उसमें पात्र हुए हैं, वो सभी लेवल वन की भर्ती प्रक्रिया में शामिल हो सकेंगे। इसके बाद ही सरकार अगले कुछ दिनों में ही अभ्यर्थियों की काउंसलिंग कर उन्हें नियुक्ति देगी और अब मुख्यमंत्री के शिक्षक भर्ती परीक्षा के पदों में संख्या की बढ़ोतरी भी की गई है। इसके बाद अब राजस्थान में कुल बासठ हजार पदों पर शिक्षकों की भर्ती कराई जाएगी, जिसमें लेवल वन के पंद्रह हजार पदों की नियुक्ति होने के बाद करीब सैंतालीस हजार नए पदों पर भर्ती शुरू की जाएगी। इसमें दो चरणों में परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, जिसमें पहली परीक्षा सिर्फ पात्रता के लिए होगी, जबकि दूसरी परीक्षा सब्जेक्ट के अनुसार आयोजित की जाएगी। इसमें 90 प्रतिशत नंबर REET परीक्षा और 10 प्रतिशत अंक उसके एकेडमिक एक्सेंस को देखकर उस आधार पर दिए जाएँगे। साथ ही सरकार भविष्य में इसे इसी आधार पर अभ्यर्थियों का सिलेक्शन भी करेगी। फिल्म अभिनेता सलमान खान की तरफ से बहुचर्चित हिरण शिकार प्रकरण से जुड़े मामले को लेकर अब सेशन कोर्ट से हाई कोर्ट में इसे ट्रांसफर करने पर याचिका को बुधवार पर सुनवाई नहीं की गई। इस दौरान इस मामले में सरकारी वकील ने जवाब पेश करने के लिए समय मांगा है, तो वहीं सलमान की तरफ से सेशन कोर्ट में सुनवाई पर स्टे को जारी रखने का आग्रह किया गया है। न्यायाधीश मदन गोपाल व्यास ने दोनों पक्षों की सुनने के बाद अगली सुनवाई की तारीख 2 मार्च तय कर दी। साथ ही अपील पर सुनवाई कर स्थगन जारी रखने का आदेश भी दिया गया है। कांगड़ी गाँव की सरहद में दो काले हिरण का शिकार करने के मामले में सलमान खान को ट्रायल कोर्ट ने दोषी करार देते हुए पांच साल की सजा सुनाई हुई है। ऐसे में आपको बताते चले, आर्म्स एक्ट में सलमान को बरी कर दिया गया। पांच साल की सजा को सलमान ने सेशन कोर्ट में और आर्म्स एक्ट में सलमान को बरी किए जाने के खिलाफ राज्य सरकार ने अपील की हुई है। प्रकरण में सैफ अली खान, नीलम, तब्बू और सोनाली को भी बरी करने के खिलाफ राज्य सरकार ने हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की हुई है। इसे लेकर सलमान की तरफ से हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की गई थी कि तीनों मामले एक दूसरे से जुड़े हुए हैं।
तो ये पेड़ और जानवरों को काटने पर कितना दर्द होता है, ये बताने के लिए एक सरफिरे टीचर ने अपनी उंगली काट दी। पेड़ और जानवरों को काटने से कितना दर्द होता है, इसे समझाने के लिए टीचर ने ये किया और इसका एक वीडियो भी बनाया है। टीचर के मुताबिक उसने कहा कि मैं लोगों को ये दर्द बताना चाहता हूं ताकि वो जागरूक हों। ये घटना करीब एक महीने पुरानी है, लेकिन इसका वीडियो एक दिन पहले ही सामने आया है। मामला राजस्थान के जोधपुर शहर का बताया जा रहा है, जहां पर रहने वाले तुलसीराम शर्मा कंप्यूटर इंस्टीट्यूट चलाते हैं। तुलसीराम शर्मा ने बताया कि 6 जनवरी को उन्होंने उंगली काटने का एक वीडियो बनाया था। उन्होंने बताया कि पेड़ और जानवरों को नहीं मारने का संदेश देने के लिए उन्होंने अपनी उंगली काट दी। उनका दावा है कि ऐसा करने पर तुरंत रिजल्ट मिलेगा और लोग पेड़ और जानवरों को काटना छोड़ देंगे। शर्मा ने यह भी बताया कि वो कॉलोनी में 700 पौधे लगा चुके हैं, इनमें से 300 बचे हैं। इससे पहले वो उनके पड़ोसी को भी चेतावनी दे चुके हैं कि अगर उसने पेड़ काटे तो वो उंगली काट देगा। शर्मा ने कहा कि लोगों को जागरूक करने के लिए वो अपने हाथों की सारी उंगलियां भी काट सकते हैं।